हाजर हां दोस्तों, तोड़े सनमुख परसिद कहाणिकार सावल तामी हुरंदी लेखी हुई एक कहाणी है, उलाद नाणों जान बद प्यारी हुन दिये। वंड विल्ले लहौर दे चार थाने पारदे हिस्से आ गए, ते वल्टोई ये बैठे बठाई लहौरियां तों अम्रसरिये बन गए। इस पैंड दे जमपल पंडत अमीर चंद आज कल जलंदर रहे रहे ने, संताली दे आर पार्दियां कैई याद दां उना कोण मैफूज अठमी ते नौमी ए दोज मात्तां मैं कसूर च बढ़या सां। मेरे पिता कसूर दे डियेवी स्कूल विच उस्ताद सां। सड़ा सारा मुहला मुसलमाना दासी। नौकरी छटके सां उनिसो च्यालीच मेरे पिता पेंड मोड आये सां। संतालीच असी वल्टोहेच ही साड़े पेंड कुई खास वड़टोक ने सी हुई। कर्याला ते वर्नाला मुसलमान जट्टां दे पेंड सं। उत्थे ता लाशां दे टेर लगया सं। वेखदियां वेखदियां पाकस्तान वलों हिंदू सिखां दे काफले ओन लगये। पेंडों बाहर उना दा केंप लगया। सारा पेंड लंगर त्यार करदा ते असी नौजवान उनानू छकौन जान दे। ए सेलसला को डेड महीना चालदा रहा। बंड तो महीना को पहला दी गल्ले। मैं लल्यानी मंगया गया सां। उस पेंड च भी बहुत कतलोगारत होई सी। मेरे सौरे बच गये उना एक रात पहला ही पेंड शाड देता सी। ओ पहला ता सिद्धे करनाल वाल निकल गये। ते फिर कोज महीन्या बाद उनानू पट्टी वेच जमेन अलाट होगे। सन अठताली च मेरा व्या होगया। व्याच उदासी दा महौल सी। वजा ये सी के साड़ी वचोलन करत उद्धर रह गी सी। ओ मेरी पत्नी दे ताय दी ती सी। उस दा वंडतों कोई छेक मिन्ने पहला ही व्या होया सी। उस दे सौर्यां दा पेंड सी हललड के पमार। ए लहौर दी कसूर तसील दा पेंड सी। उना दा कापला जदू खेम करन दी लेंदे पासी स्थित दुल खालक दी दरगा कोड पहुंचिया ता उना ते हमला हो गया। करतारों दा सारा सौरा प्रवार कतल कर देता गया। ते ताडवी उसनू चोक्के ला गया। मैं ते उस दा पाई उसनू लब्बंड़ी दो बार पाकिस्तान गये सां। पर ओ मेरे ननों कोई दोक सालव ता होवेगी। असी उना नू मिलना जोने है। करतारों दा सका प्रावी हाले जी होंदा। ओ विचारा तडफदा था बहुत है। पर ए इंट्रिव्य वेक मैं नू लेंदे पंजाब तो फोन आया। मेरा नाम रफीक ब्लोच जी। मैं भी भी करतारों दे पेके पेंड ल अपनी हवे लीवेच लको लें सन। खोद हदट पाके आया सी ओना नू। रफीक दे बज़रगा मनों कीते बचादिया कहाणियां मैं पहला वी गोईदवाल साव रेंदे सरदार जन्याद सिंग पुलर अते फ्रोज की रां वस दे बाबा करतार सिंग पुलर कुलों सुन चुका सां। दुनिया तो तुर गय रफीक दे दादे उस्ताद करमदीन बलोच नू मैं सलाम पेश कीता। मैं उसनू आख्या एक पलेदा कम तू भी जरूर कर रफीक पाई। उसने काम पुछिया ता मैं किया अपने पेंड़ दीती वी भी करतारों नू लब। उसते रि जीरा लागे एक पेंड है टेंडवां। उस पेंड़ दी तीई ते नू बिबी हश्मते नू भी संताली वेले उसते पुत्तर उसनू मिलना चौँदे ने। उसने तरला जाले अदिया किया। रफीक बलोच दे खास दोस्त राणा शर्फ राज दे प्योधी पहली पतने स सि बिबी हश्मते। संताली तो बाद बिबी हश्मते दे पती सराज चौधरी नू लल्यानी लागले किसे पेंड़ चकार अते जुमेन मिले सान। मुसल्मान राजपुत्ना दे चाली को कार पेंड़ टेंडवां वेच सान। सब नणू वड़ा कार ते वद जुमेन सराज जुरां दे सी। वो पांचसो एकड़ दा मालक सी। उस दा पिता पढ़या लिखिया बन्दा सी। इस इलाके च जदों के अंग्रेज अफसर ओंदा ता सराज दे पिता नू ही बलाया जान्दा सी। संताली च सराज दा नकाह हुए नू दोक साल हुए सन। वरेक दा एक प अपणे पेंड़ दे किसे गैर मसलम देकार ओ पहुँच गई। दस देने के उसने हशमते नू किसे लोडवांद देकार बठाड़ देता सी। सराज मुंडे नू कुछड चुके अगावल दोड़ पिया। ताडवी उसने पिछे लगे हुए सन। ओ दोड़दा रहा, दो हंब गया। अपना बलूर या पुतर भी उसनू पारा लगण लग पया। उसने पुतर जमेन ते रख देता ते अपनी जान बचा की ताडवियां दी पहुँच तों को परा चला गया। बचदा बचओंदा उन नमे बने मुल्क विच पहुँच गया। टेंडवा पंजा अल्ला ही बजया सी। साल को बाद ओ पर्मट बना के बापस मुड़या सी। ओ कैई देन हशमते नू लबदा रहा। जिस थां ते अपने पुतर नू उसट गया सी। ओ उस थां ते भी गया। उस जमेन ते उसने मथा भी रगड़या। रुया सी। ओ जित्थे भी जान दा अपना नाम पता लहके दे देन दा। हाथ जोड के बेंती करदा हशमते जा उस थे पुतर दा किदरे पता लगे ता उसनू मेरा पता जरूर दे देना। कोई दो बर्या बाद चड़ दे पंजावतों उस थे नाम एक खत गया सी। कोले नाल लिखया हुया। ए हशमते दा उसने अपना पता टकाना लिखया हुया सी ते आके लजान ले जरूरी तगीद भी किती हुई सी। सराज फिर आया इस वार पुलीस भी उसने नाल सी। ओ दस से हुई टकाने ते पहुंचया पर उस का अर्नू जिंद्रा लगा हुया सी। ओ नराश होके बापस मुड तो खत जरूर होंदे। ओ उसनू लजान वास्ते पारत पहुंचदा पर उसनू हर वार नराश होके मुड ना पैंदा। ओ कोई दस वार इदर आया होवेगा। फिर खतान दा सिल्सला वी मुक गया। सराज नराश होगया। संताली ने उस कुणों बहुत कुछ घोल या सी ते उम्रां दे पश्तावे उसनी चोड़ी पाज़ते सन। ओ उम्रों पहला बुड़ा होगया सी। आखरी वेले ओ क्रीब-क्रीब पागल हो चुका सी। ओ ठोठ दोड़दा सी। हशम तेनू अवाजा मारदा सी। अपने पुत्तर नू जमीन ते सुट के आन दा गम ओ केंदियां रफीक बलोच दे बोल पारे हो गये। मेरे कुणों भी हंगारा नहीं सी पर्या गया। उसन। अपने बेगम दा बशोड़ा ता हैसी पर बौता उपने पुत्तर नू याद करके बिलकदा रहनदा सी। जदू किसे आखणा के उलाद सब नू प्यारी हुन दिय ता ओ कूकदा ओ लोको नहीं उलाद नहीं बंदे नू अपनी जान सबतों बद प्यारी हुन दिये। इस गलतों बाद रफीक दे मैं दो में चुप हो गए। शुक्रिया दोस्तों।